आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ street style बहुत ही फेमस ragda chaat की recipe जो सभी को बहुत पसंद आती है, यानी कि सफ़ेद मटर की chaat. बहुत ही फटाफट बनने वाली है, एकदम टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट कि नाम लेते ही मुँह में पानी आ जाए।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं।
तो इस ragda chaat को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है एक कप पीली वाली मटर, जिसे मैंने रात भर पानी में भिगो कर रखा हुआ था और ये बहुत ही अच्छी तरीके से फूल कर तैयार हुई है। और अगर आप इसे भिगाना भूल गए हैं तो मार्केट से ले सकते हैं, क्योंकि मार्केट में भीगा भिगाए मिलता है। इससे बनाई गई chaat बहुत ही बढ़िया बनती है। तो सबसे पहले हम मटर को उबालेंगे। मटर उबालने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है कुकर। कुकर में हम डालेंगे मटर। इसे उबालते समय कोई तेल, घी, मसाला कुछ भी नहीं डालना है। और ये वही मटर है जिसकी हम सब्जी बनाते हैं और इसे पराठे और रोटी के साथ खाते हैं। और इसी मटर से हम पानी पूरी में भरने के लिए अंदर की स्टफिंग भी बनाते हैं। तो chaat में अगर आलू हो तो उसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। ये मैंने लिया है एक कच्चा आलू, जिसे मैंने छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया है। आलू डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन मुझे इस तरीके से बनाना पसंद है तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसमें एक आलू डाला है। अब हमने जितना मटर लिया था उसका तीन गुना हम इसमें डालेंगे पानी, ताकि जो हमारी मटर है वो अच्छी तरीके से फूल कर पके। पानी हमें यहाँ इतना डालना है कि मटर के थोड़ा ऊपर तक पानी रहे। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसे चार से पाँच सीटी तक पकने देंगे, ताकि जो हमारी मटर है वो अच्छी तरीके से गल जाए। चार से पाँच सीटी आने के बाद हमने गैस को बंद कर दिया था और कुकर भी हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है। तो कुकर के ढक्कन को खोलकर इसे हम एक बार चेक कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे मटर और आलू बिल्कुल परफेक्ट पककर तैयार हुए हैं। अब हम इसे साइड में रख देंगे और ragda chaat बनाना शुरू करेंगे। इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में हम डालेंगे करीब दो बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, दो चुटकी के करीब हम इसमें डालेंगे हींग। हींग डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छी तरीके से चला लेंगे। जीरा हमारा अच्छी तरीके से पक चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च डालने के बाद इसे हल्का सा भून लेंगे। वैसे chaat वगैरह थोड़ा सा तीखा ही अच्छा लगता है, तो आप जितनी खाना पसंद करते हैं उतनी मिर्च डाल सकते हैं। मिर्च थोड़ा सा भूनने के बाद अब इसमें जाएगा एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हम अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज लहसुन अगर आप खाते हैं तो इसमें डालें, नहीं तो आप इसे बिना प्याज लहसुन के भी बना सकते हैं। प्याज हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो लहसुन और अदरक को बारीक बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। लहसुन और अदरक का कच्चापन खत्म होने तक हम इसे भूनेंगे।
लहसुन और अदरक को अच्छी तरीके से भूनने के बाद अब इसमें जाएगा दो बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को हम अच्छी तरीके से चलाते हुए भूनेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं कि इस ragda chaat में मेन मसाला ही है। जितनी ही अच्छी तरीके से आप मसालों को भूनेंगे उतना ही आपका ragda chaat बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। टमाटर हमारा अच्छी तरीके से पक जाए तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे हल्का सा नमक। टमाटर को हमें इतना भूनना है कि जो टमाटर में पानी है वो अच्छी तरीके से जल जाए। इसे हमें इस तरीके से भूनते हुए ही पकाना है और टमाटर को बहुत अच्छी तरीके से पकाकर इसे गला देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो मिनट टमाटर को भूनने के बाद ये अच्छी तरीके से गल चुका है। तो इसे इस तरीके से हल्का सा मैश कर लेंगे। अब इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। मसालों को हमें इतना भूनना है कि जब तक कि मसालों से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और तेल मसालों के ऊपर तैर कर ना आने लगे। मसालों को हल्का सा भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। आप यहाँ पे आमचूर पाउडर के जगह पे चाट मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि जो तेल है वो सारा मसाले के ऊपर आने लगा है और इस मसाले से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो यही इंडिकेशन है कि आपका मसाला बहुत ही अच्छी तरीके से भुनकर तैयार हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने आलू और मटर को उबाल के रखा हुआ है। मसालों में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और इस तरीके से स्पैचुला से आलू को मैश करते जाएंगे। तो यहाँ पे हमने चलाकर आलू और रगड़े को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। रगड़ा हमारा थोड़ा सा सूखा लग रहा है तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी डालने के बाद हम इसे हल्का सा चला देंगे और इसी तरीके से इसे बिना ढके हुए उबाल आने तक का वेट करेंगे। तो दो मिनट के बाद हमारा रगड़ा अच्छी तरीके से उबलने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला और साथ ही में हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। एक बार अच्छी तरीके से चला देंगे। तो ये लीजिए बनकर तैयार हो गई हमारी बिल्कुल ठेले वाली ragda chaat. और ये ragda chaat खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि आपको इसे बनाते बनाते खाने का मन हो जाएगा। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ragda chaat को हम सर्व करेंगे जैसे कि ठेले वाले सर्व करते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे स्टील की प्लेट में सर्व कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे दोने में सर्व कर सकते हैं, क्योंकि पत्तल के दोने में इस तरीके का ragda chaat खाने का मज़ा अलग ही होता है। और ये ragda chaat मुझे बहुत पसंद है। जब भी मैं कभी अपनी मम्मी के घर में जाती हूँ तो इस ragda chaat को मैं ज़रूर खाती हूँ। अब हम इसके ऊपर डालेंगे chaat की हरी चटनी और इस chaat की हरी चटनी का वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। इसे मैंने पहले से ही अपलोड किया हुआ है।
ये चटनी थोड़ी सी खट्टी तीखी और थोड़ी सी मिंटी होती है, तो आप जितना खाना पसंद करते हैं उतना डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे इमली और सौंठ की खट्टी मीठी चटनी। इसका भी वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, जिसे मैंने पहले से ही अपलोड किया हुआ है। बहुत ही अच्छी चटनी है, इसे डालने से जो चाट का स्वाद है वो दस गुना बढ़ जाता है। आप इस चटनी को बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती है। इसके ऊपर डालने के लिए मैंने यहाँ पे ली है थोड़ी सी तीखी नमकीन, थोड़े से आलू के वेफर। अगर आप यहाँ पे चाहें तो इसकी जगह पे सूखी पापड़ी भी डाल सकते हैं। दो से तीन पानी पूरी को मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे ली है सेव भुजिया, आप यहाँ पे जीरो साइज की सेव भी ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद जो इसका स्वाद है ना, बहुत ही amazing आता है। तभी तो ragda chaat खाने का एक अपना अलग ही क्रेज होता है। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज। अब डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर। थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। थोड़ा सा इसे और भी चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। चाट हो और उसके ऊपर नींबू का रस ना हो तो थोड़ा चाट अधूरा लगता है, तो इसके लिए मैं यहाँ इसके ऊपर डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। साथ ही में हम इसके ऊपर डालेंगे सेव भुजिया। आप यहाँ पे जीरो साइज की सेव भी ले सकते हैं। थोड़ा सा हम इसके ऊपर डालेंगे हरा धनिया। तो ये लीजिए, बनकर तैयार हो गई हमारी स्ट्रीट स्टाइल ठेलेवाली चाट। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही amazing recipe है, सबको बहुत पसंद आती है। तो आप एक बार इसे जरूर ट्राई करें। अगर आपने इस तरीके से एक बार घर पर ragda chaat बना लिया तो आप बाहर के ragda chaat खाना पसंद नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।